पश्चिम बंगाल में राजनीति गर्म हो गई है। बस कुछ ही दिनों में यहाँ पर विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसको लेके भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल कांग्रेस में आपसी लड़ाई तेज हो गई है। कल नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जन्म जयंती थी, जिसमें प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री दोनों ही दोनों ही एक स्टेज पे थे। जब मुख्यमंत्री को भाषण देने के लिए बुलाया गया तो भीड़ में से कुछ लोगों ने जय श्री राम के नारे लगा दिए, जो ममता दीदी को बुरा लगा और उन्होंने बोला कि हम भाषण नहीं देंगे। उन्होंने प्रधानमंत्री जी से कहा कि हमको बुलाया अच्छा किया, लेकिन इस तरह से हमारा बेइज्जती किया जो कि ठीक नहीं है, इसके लिए हम भाषण नहीं देंगे। इसी मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए संजय सोम जी हैं, जो कि एक राजनीतिक विश्लेषक हैं, लेखक हैं और कॉलमनिस्ट हैं। आइए उनसे इस विषय में बात करते हैं। सर, जो कल हुआ, क्या वो होना चाहिए था, वो सही था?
जी नहीं, जो कल हुआ वो बिल्कुल होना चाहिए, नहीं चाहिए था।
जी।
ये जो ये कल का एक दिन एक बहुत पावन दिन थी। ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो कि हमारे देश का, जिनको स्वयं गांधी जी ने कहा था प्रिंस अमंग पेट्रियट्स, मतलब इन इतना शौर्य, इतना वीर, ये इतना बड़ा एक आदमी जो आइकॉन है, हम सबके लिए एक पथ प्रदर्शक हैं, उनकी 125वीं जन्मदिन पे ऐसा एक अनहोनी होना ये बहुत दुखद है, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए था।
सर, ये ममता दीदी को जय श्री राम जब भी बोलते हैं, बोलपुर में एक बार हुआ था, लोकसभा का चुनाव हो रहा था और यहाँ पे जनता ने जय श्री राम बोल दिया, तो इसमें बुरा लगने वाली क्या बात है? इतना बुरा लगता क्यों है?
नहीं, बिल्कुल जय श्री राम एक नॉर्मल कोर्स में अगर हम थोड़ा सा बंगाल के बाहर भी चले जाएं, बिल्कुल राम राम जी, जय श्री राम, ये सब एकदम ग्रीटिंग्स हैं।
जी।
मतलब एक दूसरे को ग्रीट करने के लिए ये एक बहुत आसान और मतलब पॉपुलर तरीका है। तो एक आदमी एक दूसरे आदमी को जब जय श्री राम कहते हैं तो उसके उनको इस पे गुस्से की कहाँ से बात आ गई, ये मुझे समझ में नहीं आता। एक्चुअली इस पे क्या है कि इन्होंने इनको एक विरोधी दल की एक स्लोगन के जैसे इन्होंने ये अपने आप ही खड़ा किया है।
जी।
कोई भी इनको जय श्री राम कहते हैं तो ये गाड़ी से उतर के उसके तरफ भागती है वगैरह वगैरह। मतलब इनको एक कहीं ना कहीं से इन इसको इनको चिढ़ आ जाती है। हालांकि जय श्री राम सुन के किसी को क्यों चिढ़ आए, ये आज तक मुझे भाई साहब समझ में नहीं आई। तो इसलिए अगर मान लीजिए कि कुछ लोगों ने जय श्री राम कहा भी और इनको वो मान लीजिए बुरा भी लगा, फिर भी ये मुख्यमंत्री है, ओकेजन जो है वो ओकेजन हमारे नेताजी के 125वीं जन्म जयंती है, तो वो माइक में जय श्री राम के बदले में जय हिंद करके बोल सकती थी, बोल के अपना भाषण कर सकती थी। उसमें बिल्कुल इतना इतना इन्होंने तिलमिला क्यों किया, ये मुझे समझ में नहीं आया। अभी तक मुझे ये चीज़ बिल्कुल सच्ची में कह रहा हूँ, किसी को कोई जय श्री राम कहे, कोई ऑनरिफिक दे या कोई ग्रीटिंग कहे और वो उसको एकदम से अपने ऊपर एक लांछन समझ लें, ये मैं मैं आज तक इनका कारण नहीं समझ पाया हूँ।
ममता दीदी ने बोला कि सरकारी कार्यक्रम है, भाषा की मर्यादा होनी चाहिए, तो मतलब सरकारी कार्यक्रम में कुछ मर्यादा होती है, तो क्या ये मर्यादा के विपरीत था? सरकारी कार्यक्रम में ऐसा कभी हुआ नहीं क्या?
चाहे सरकारी कार्यक्रम हो, चाहे बेसरकारी कार्यक्रम हो, किसी तरीके का कार्यक्रम हो, कार्यक्रम कहाँ पे हो रहा है? हमारे देश में।
जी।
तो हमारे राष्ट्र पुरुष कौन है? श्री राम।
जी।
तो उनके नाम पे अगर कोई जयध्वनि दे, वो किस तरीके से, कैसे वो कोई किसी के लिए आ, कोई मतलब आ, कोई मतलब क्या कहते हैं उसको, मतलब किसी को वो उससे उससे आघात, चोट पहुंच सकता है, कोई कारण ही नहीं बनती इसका। हाँ ठीक है, अगर समझ लीजिए मैं ये, क्योंकि इन्होंने काफ़ी बार पहले भी जय श्री राम सुन के इनको इन्होंने काफ़ी मतलब क्रोध दिखाया, तो ऐसा हो सकता है कि कुछ लोगों ने उनको चिढ़ाने के लिए ये कहा।
जी।
मैं नहीं मैं नहीं कह रहा हूँ कि इन पे बिल्कुल आ, सिर्फ ग्रीट करने के लिए कहा था, पर वो चिढ़ेगी क्यों?
जी जी।
She is the chief minister of the state. इतनी मैच्योरिटी तो होनी चाहिए कि कोई मेंबर ऑफ the public अगर आपको चिढ़ाना चाहे, वो भी कोई किसी ने कोई गाली नहीं दिया, श्री राम का नाम लिया, उसमें आप इतने चिढ़ गई कि आपने जिन्होंने आपको बुलाया था, जिस पद में आप आसीन हैं, उसी के कारण आपको ये निमंत्रण मिला था, आप उन्हीं उन्हीं लोगों के ऊपर चिढ़ गए और उन्हीं लोगों के ऊपर चढ़ भी गए।
जी।
उनको उल्टा सीधा आपने कहा कि उन्होंने आपका अपमान किया वगैरह वगैरह। हालांकि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की ये प्रोग्राम थी, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने आपको किसी तरीके से कोई अपमान नहीं किया। कोई member of the public Ram नाम ले लें और आप उसको अपमान समझ लें अपने आप खुद ही, और उसके बाद आप जो पूरा भाषण है वो भाषण जय बंगला से ख़त्म करें। जय बंगला क्या है? जो बांग्लादेश का लिबरेशन वॉर के समय जो वॉर क्राई था वो जय बंगला था। तो किसने वो वॉर क्राई दिया था? जिन्होंने पाकिस्तान तोड़ के एक दूसरा देश बनाया था, उन्होंने एक वॉर क्राई दिया था, मुजीबुर रहमान ने।
मुजीबुर रहमान।
तो वो वो वाला चीज़ आपको अपमानजनक नहीं लगता, वो वाला चीज़ आपको सही लगता है, और जय श्री राम आपको बुरा लगता है, अपमानजनक लगता है। मतलब ये एक मनगढ़ंत चीज़ है, ये किसी को भी नहीं करनी चाहिए। और जो ऐसी एक पद में आसीन है, उनको तो बिल्कुल शोभा नहीं देती।
दीदी तो पश्चिम बंगाल का नाम बदल के भी बांग्ला करने के लिए विधानसभा में लेके आई थी रेजोल्यूशन।
हाँ बिल्कुल लेके आई थी, हालांकि वो हुई नहीं और अच्छी बात है नहीं हुई, क्योंकि पश्चिम बंगाल में का जो नाम है उसके साथ एक इतिहास जुड़ा हुआ है।
हाँ।
वो इतिहास बहुत दुखद इतिहास है।
जी।
वो इतिहास हमारा देश का बंटवारे का इतिहास है। बंगला कभी एक ज़माने में बंगला एक ही था, किसने भागा उसको, उसको बांटा किसने और क्यों पश्चिम बनाना पड़ा?
हम्म।
पश्चिम इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि पूर्वी बंगाल जो है वो पूर्वी पाकिस्तान बन चुका था। तो जो पंथ के आधार पे जिस देश पे बंटवारा हुआ, जिन लोगों ने बंटवारा किया, उनकी बंगाल और हमारी बंगाल जो भारत के अंश है, दोनों को एक साथ हम कैसे मिला के देख सकते हैं? वो बांग्लादेश है और हम सिर्फ बंगला बन जाए, ऐसा थोड़ी ना होता है। हम पश्चिम बंगाल इसलिए बने थे क्योंकि हमारे सीने के ऊपर किसी ने छुरा भोंका था और वो जो इतिहास है वो भुलाने के लिए पश्चिम शब्द हटाने का इनका ये षड्यंत्र है। ये हमारे लिए मान्य, हम बहुत लोगों के लिए मान्य नहीं है।
देश जब स्वतंत्र हुआ था, उसका विभाजन हुआ था, तो सबसे अधिक विभाजन की जो विभीषिका थी वो पंजाब ने और इस तरफ बंगाल ने झेली थी। बंगाल का भी विभाजन हुआ था। तो अभी जिस तरह से स्थिति बंगाल में देख रहे हैं कि मुसलमानों की जो जनसंख्या है 30 से 35 प्रतिशत हो गई है, और जहां भी हम देखते हैं कि 40-45 हुआ, अलग देश की मांग ये करने लगते हैं। तो क्या लग रहा है बंगाल फिर से उसी रास्ते पे चल चुका है, फिर विभाजन होगा बंगाल का? क्योंकि सी ए एन आर सी तो यहाँ लागू दीदी करने नहीं दे रही हैं।
मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे सीएए लागू नहीं होगी।
जी।
सीएए लागू होगा, ज़रूर होगा, क्योंकि बहुत सारे करोड़ों बंगालियों का जो जो जिनको वहाँ पे रिलीजियस प्रोसिक्यूशन से कारण से अपना घर छोड़ना पड़ा, जिनको मुसलमानों ने मार के भगाया पूर्वी बंगाल से, वो आके जो बंगाल, जो हमारे यहाँ पे भारत में बसे हैं, उनको नागरिकता मिलना लाजमी है, उनको उनको मिलना चाहिए।
जी। जी।
और ये भारत सरकार ने एक बार इसको स्वीकार कर लिया है। जब स्वीकार कर लिया है और जब जिसके लिए कानून बन चुका है, उसको रिवर्स करने का क्षमता कोई भी अंगराज्य में किसी मुख्यमंत्री का है नहीं। इसलिए भारत सरकार का कानून है और भारत सरकार इसको लागू करके ही रहेंगे। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि जो सीएए लागू, जहाँ तक लीगे सीएए लागू करने के सवाल है, वहाँ पे कोई अंतर पड़ेगा।
इलीगल इमिग्रेशन का सवाल है, जो आपने सवाल पूछा ना कि बंगाल में भी दोबारा विभाजन का परिस्थिति पैदा हो रहा है कि नहीं। अब देखिए, यहाँ पे इलीगल इमिग्रेशन 1980 के दशक से ये चल रहा है।
जी।
पहले कांग्रेस ने खूब सारी की थी, उसके बाद सीपीएम आने के बाद सीपीएम ने बहुत सारे लोगों को घुसाया और अब ये जो सरकार है इस समय भी इलीगल इन्फिल्ट्रेशन चल रहा है। इलीगल इन्फिल्ट्रेशन मतलब जो लोग हमारे देश को विभाजित करके एक दूसरे अपने लिए एक दूसरे देश बना के अलग हो गए थे, वो फिर अपना देश छोड़ के हमारे देश में आके बस रहे हैं।
जी।
तो ये किसी भी कोई भी समाज के लिए, कोई भी देश के लिए ये मान्य नहीं हो सकता। मतलब मैं कोई वीज़ा नहीं, कोई पासपोर्ट नहीं, किसी और के देश में घुस जाऊं और जहाँ पे वहाँ पे बस जाऊं और फिर उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका लाभ उठाने लगूं और फिर दो दिन बाद फिर अनब शनब तरीके से अपना परिचय पत्र बना के उस देश की नागरिक होने का एक एक ऐसा एक मतलब ढंग करके फिर उनको वोट भी देने लगूं और उनका जो सरकार है उसको भी चुनने लगूं। ये कहीं पे भी मान्य नहीं है, हमारे देश में भी नहीं है। तो ऐसे बहुत लोग पश्चिम बंगाल में घुसे हुए हैं। पहला काम जो है एनआरसी का, सॉरी सीएए का है, मतलब जो हिंदू, सिख, बौद्ध, क्रिश्चियन, जैन, पारसी रिलीजियस प्रोसिक्यूशन के कारण विताड़ित हुए हैं, उनको पहले मौका मिलना चाहिए, उनको पहले नेशनलाइजेशन होगा, मतलब उनका नागरिकत्व होगा। उसके बाद जो बच जाएंगे वो इलीगल इमिग्रेंट होंगे और उनको फिर किसी तरीके से जैसे पूरी पृथ्वी बाकी देश ट्रीट करते हैं हम भी करेंगे। तो इसलिए अभी जो परिस्थिति है वो परिस्थिति भयंकर है, क्योंकि उसमें बहुत सारे विदेशी घुसपैठिया घुस चुके हैं और उनके साथ साथ जो अलकायदा का मॉड्यूल्स यहाँ पे मिल रही है, कुछ ही दिन पहले छः लोगों को एनआईए आके यहाँ पे गिरफ्तार किए हैं। आपने ये भी देखा है कि कभी खा-, खागड़ागढ़ में कोई ब्लास्ट हो रही है, कभी कहीं और पे कोई ब्लास्ट हो रही है। इसका मतलब ये जो घुसपैठिया हैं जिनमें बहुत सारे जिहादी भी हैं, ये हमारे समाज के अंदर छुपा हुआ है, ये घुल मिल गए हैं, घुस गए हैं, बस गए हैं। इनको आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है, इनको यहाँ से भगाना भी ज़रूरी है। वो प्रक्रिया जब होगी तब मेरे ख्याल से जो जिस चीज़ की बात आप कर रहे हैं, जिस डर की बात आप कर रहे हैं, वो आज की डेट में वो डर सच है। अगर ये प्रक्रिया कंप्लीट हो जाए तो मेरे ख्याल से ये डर इतना भयंकर नहीं रहेगा।
ममता दीदी चार राजधानियों की बात करती हैं कि चार राजधानी होना चाहिए, एक कोलकाता भी उसमें एक होना चाहिए, इसको लेके क्या कहेंगे?
नहीं, मैंने दुनिया में कोई और दोस्त देश दिखा दीजिए जिसमें चार राजधानी है। अच्छा, चार राजधानी जब उन्होंने मांगी तो भी उन्होंने पश्चिम का जिक्र नहीं किया। उन्होंने कहा साउथ में होना चाहिए, नॉर्थ में होना चाहिए, ईस्ट में होना चाहिए, नॉर्थ ईस्टर्न में होना चाहिए। नॉर्थ ईस्टर्न कोई अलग से जगह नहीं है, मतलब नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कहने की कोशिश की होगी।
हाँ। हम्म।
पर वेस्ट इंडिया क्या इंडिया का पार्ट नहीं है? वेस्ट इंडिया पाकिस्तान है क्या? मतलब जो जो कहती है उसका कोई एक मैंने कोई एक क्या कहते हैं लॉजिक तो होना चाहिए। अगर आपको राजधानी चारों तरफ चाहिए घुमा घुमा के, तीन महीना यहाँ, तीन महीने वहाँ, तीन महीने वहाँ, ऐसा कभी जिंदगी में किसी ने सुना नहीं, कहीं पे होता भी नहीं है। फिर भी अगर मान लीजिए फॉर आर्गुमेंट सेक मैं मान भी लेता हूँ, पर वेस्टर्न इंडिया की बात वो क्यों नहीं करती है? Why only South India, West, North India, East India and North Eastern India? Why not West India, Western India? Bombay के बॉम्बे राजधानी होने लायक नहीं है क्या? अगर उन्हीं की तर्क मैं मान लूं। बाकी एडमिनिस्ट्रेटिवली आप समझ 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 सकते हैं क्या कि पूरा जो सरकारी तामझाम है, सारे जो मिनिस्ट्री है, सबके सब मिनिस्ट्री, सबके सब उनके जो आधिकारिक हैं, उनके जितनी फाइलें हैं, सबके सब मिनिस्टर खुद, उनका रहन सहन, उनका मतलब आपका काम काम का जगह, मतलब सेक्रेटेरिएट, सभी चीज़ हर दो दो तीन तीन महीना अंदर के बाद बाद अगर देश भर इस तरह से घूमती रही तो देश का तो हो गया सत्यानाश।
जी।
और ये सिर्फ Mamta Banerjee की सोच ही हो सकती है, और किसी मतलब जो लॉजिकली सोच सकते हैं वो लोग ऐसा कभी नहीं कह, मतलब ये ये सोचने की सोच की बाहर है। मैं क्या बोलूं इसमें बताइए।
ये जो चार राजधानी का कॉन्सेप्ट है उसमें कोलकाता भी एक है कि कोलकाता भी एक राजधानी होनी चाहिए। तो कोलकाता पहले राजधानी हुआ करती थी कुछ समय पुराने समय में, तो अभी कोलकाता में ऐसा कुछ बचा हुआ है कि मतलब राजधानी बनाया जा सकता है? क्योंकि लोग क्या कहेंगे इस पे?
हाँ, ये एक बड़ा कठिन प्रश्न है, क्योंकि कलकत्ता सिर्फ नहीं पूरे पश्चिम बंगाल में आप इनकी जो पॉलिसी है, ममता देवी की जो पॉलिसी है, उसमें आप एक फुट रेल लाइन नहीं बना सकते, एक नया राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं बना सकते, क्योंकि ये ज़मीन लेने के सख्त खिलाफ है।
जी। जी जी। हम्म हम्म, अच्छा।
अब राजधानी अगर बनेगी, उनकी अगर पूरी इंफ्रास्ट्रक्चर बननी है, वहाँ पे पार्लियामेंट बिल्डिंग बनेगी, वहाँ पे पूरा नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक बनेगा, प्रेसिडेंट का रहने का पैलेस बनेगा, प्रधानमंत्री, सारे मंत्री सभा, उनकी सभा, उनके लिए सब उनके निवास बनेंगे।
हम्म हम्म हम्म
फिर जितने सारे डिपार्टमेंट्स हैं, सब डिपार्टमेंट्स के लिए ऑफिस बनेंगे, चाहे वो रेलवेज़ हो, कम्युनिकेशन हो, डिफेंस हो, मतलब सारे। तो इतनी जगह पूरी राजधानी बनाने के लिए समझ लीजिए पूरी लुटियंस दिल्ली दोबारा यहाँ पे बनाना पड़ेगा।
हम्म
तो अगर बनाना चाहें तो ये इनका जो ज़मीन का नीति है, जो पॉलिसी है कि एक इंच भी ज़मीन किसी से लेना नहीं है, तो ये राजधानी कहाँ पे बनेगी? हवा में? ये भी तो एक प्रश्न <laughs> है। मतलब किसी भी तरीके से आप इसको देखें, इतना इलॉजिकल है कि इसमें क्या कहूँ, मतलब इसमें कहना भी समय बर्बादी है।
नहीं, पहले राजधानी था ना कोलकाता।
पहले राजधानी था, उस समय सारी इंफ्रास्ट्रक्चर थी, अब वो इंफ्रास्ट्रक्चर में स्टेट गवर्नमेंट है, तो स्टेट गवर्नमेंट रहेगा नहीं क्या?
हम्म
जो मान लीजिए उस समय जो वाइसरॉय का मकान हुआ करता था, या उस समय जो हमारे मतलब जो गवर्नमेंट, सीट ऑफ गवर्नमेंट था, वो सारे में तो अभी हमारा जो राज्य सरकार है उनका कब्जा है, वो राज्य सरकार उस बिल्डिंगों से काम चलाती है।
हम्म
तो अब नहीं, राजधानी इंडिया का राजधानी और राज्य सर राज्य की राजधानी तो एक साथ नहीं हो सकती है ना, उनका दोनों का इंफ्रास्ट्रक्चर अलग है। मतलब प्रधानमंत्री अगर मान लीजिए कलकत्ता शिफ्ट कर जाए तीन महीनों के लिए, तो तीन महीने यहाँ पे मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे क्या? यहाँ पे स्टेट का मंत्री सभा नहीं रहेगा क्या? तो फिर वो वो लोग कहाँ पे कहाँ से ऑपरेट करेंगे? इसलिए जब था तब था, अब नहीं है। तो अब अगर होना है तो नए सिरे से बनाना है, और ऐसे चार पांच जगह पे बनाना है। मतलब ये एकदम इसमें कुछ कहना ही बेकार है।
अच्छा, फिर से श्री राम के मुद्दे पे आते हैं। जैसा कि सरकारी कार्यक्रम में दीदी ने बोला कि जय श्री राम नहीं बोल सकते हैं, लेकिन हम लोग यह भी देखें कि दीदी सरकारी कार्यक्रम में ला इलाहा इल्लल्लाह कई बार बोली हैं।
हम्म, बहुत बार, बहुत बार। और सरकारी कार्यक्रम अल्टीमेटली उनकी जो दल है तृणमूल कांग्रेस, उसी की कार्यक्रम में वो अल्टीमेटली ट्रांसफॉर्म हो जाती है।
जी जी। हम्म हम्म।
मतलब पैसा सरकार का, कार्यक्रम अल्टीमेटली दल का ही होता है।
जी।
और उसमें ऐसा कोई चीज़ नहीं, मतलब ऐसे सारे चीज़ें कही जाती है जो एक सरकारी कार्यक्रम में नहीं कहना चाहिए, और वो खुद भी वैसे कहती है।
अच्छा।
ये ऐसा नहीं है कि वो बाकी लोग कहते हैं, उनके खुद के, वो खुद भी ऐसे कहते हैं। इसलिए सरकारी कामों का जो गरिमा है वो तृणमूल सरकार के साथ उसका वो तालमेल बैठता नहीं है।
जी।
मतलब तृणमूल का सरकार और जो तृणमूल पार्टी है, इन दोनों में बिल्कुल ही कोई अंतर नहीं है। मैंने कई बार नवान्नो से मंत्रियों को, सीनियर सीनियर मंत्रियों को ऐसी बात करते सुना है जो कि एक सीट ऑफ गवर्नमेंट में बैठ के बोलना बिल्कुल लाजमी नहीं है, वो पार्टी ऑफिस से कहा जा सकता है, पर ये लोग कहते हैं, इनके पास उसका कोई डिस्टिंक्शन ही नहीं है।
तो पिछले दस सालों में ममता दीदी जो कार्य की हैं उससे कितना मतलब कैसा काम रहा है दस सालों में?
दस सालों में हमारे यहाँ पे रोजगार नहीं बना है।
जी।
स्टेट हाईवेज जो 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 जुड़ना चाहिए, मतलब लोगों को जुड़ने के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, रेलवे लाइन चाहिए, हाँ, आपका एयरपोर्ट चाहिए, सी पोर्ट चाहिए, बड़े बड़े हाईवेज चाहिए, फ्रेट कॉरिडोर चाहिए, बहुत सारे चीज़ हैं जो लोगों को इकोनॉमिकली जोड़ जा जुड़ते हैं और उसी से इकोनॉमिक ग्रोथ होता है, रोजगार क्रिएट होता है।
जी। हम्म हम्म, जी।
इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे यहाँ पे बिल्कुल कोई डेवलपमेंट इतना दस साल में हुआ नहीं है।
जी।
इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे कोई बड़ी इंडस्ट्री नहीं है, इंडस्ट्रियल पॉलिसी इनकी गलत है, इनकी जो लैंड पॉलिसी है वो गलत है।
हम्म जी।
इंडस्ट्री कोई हवा में तो बन नहीं सकता, बनेगा तो ज़मीन पे।
हम्म
रास्ता हवा में बन नहीं सकता, बनेगा ज़मीन पे। रेल लाइन, फ्रेट कॉरिडोर कुछ भी आप कह लीजिए, हवा में नहीं बन सकता, बनेगी ज़मीन पे। एयरपोर्ट, सी पोर्ट कुछ भी बनना है वो भी बनेगी ज़मीन पे। तो ज़मीन ही अगर नहीं लेना है, किसी तरीके से किसी ज़मीन पे हाथ नहीं लगाना है सरकारी तरफ से, तो बनेगी कैसे? बनी नहीं, कोई इंडस्ट्री नहीं लगी। और जो इन्होंने बहुत सारे कहा था कि हमारे पास ज़मीन का लैंड बैंक है वगैरह वगैरह, उसमें बन सकती थी अगर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक होती, वो भी नहीं है। आए दिन आप देखते हैं सिंडिकेट का जो जो दबदबा है।
सिंडिकेट क्या है ये सर?
सिंडिकेट है मतलब कुछ पार्टी के लोग मिलके अपना एक गैंग बना लेते हैं और आप कुछ भी करने जाओ आपको उसी उन्हीं से उन्हीं से बनवाना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
मतलब समझ लीजिए मैं अपना घर घर मतलब घर का एग्जांपल दूं, अगर मान लीजिए इसका छत मैं ठीक करना चाहता हूँ, छत से पानी टपक रहा है, मैं छत से ठीक, मेरा मैं, मैं जैसे ही उसमें हाथ लगाऊंगा दस लोग आके यहाँ पे खड़े हो जाएंगे कि भाई साहब भाई साहब हम लोग आपके पाड़ा पाड़ा के लोग हैं, हाँ ये काम हम करेंगे, आप किसी के आप जैसे अपना मर्जी है उससे आप नहीं करा सकते हो।
हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म, अच्छा। अच्छा।
तो आपको ज़्यादा डेट रेट दे के माप में कम बाली सुर्खी सीमेंट वगैरह इन्हीं लोगों से खरीदना पड़ेगा और फिर काम इन्हीं से करवाना पड़ेगा।
हम्म। नहीं करवाएंगे तो?
नहीं करवाएंगे तो फिर आपका हुक्का पानी बंद हो जाएगी, बहुत बड़ा मुश्किल हो जाएगा, दादागिरी में उतर आएंगे, गुंडागिरी में उतर आएंगे। तो ऐसे ऐसे जो परिस्थिति है, और आप अगर इसके खिलाफ अगर पुलिस में कंप्लेन करेंगे तो पुलिस आप ही को पकड़ के ले जाएंगे, इनको कुछ नहीं कहेंगे।
ये परिस्थिति बंगाल में अभी फ़िलहाल है। और अगर कोई भी सरकारी काम करवानी है तो कटमनी के बिना ये होता नहीं है। अगर जो भी जो भी स्कीम्स हैं, मतलब जो जनता के लिए जो स्कीम्स हैं, वो लागू करानी है, अगर आपको उसका लाभ लेना है तो किसी ना किसी को आपको घूस देना ही पड़ेगा, उसके बिना ये काम आपका होगा नहीं। आपको अगर वो घर घर बनाने के लिए जो दान मिलती है वो वो लेना है तो उससे भी आपको एक परसेंटेज देना पड़ेगा। बाथरूम बनाने के लिए उसमें भी एक परसेंटेज देना पड़ेगा। कुछ भी कहीं पे भी आप चले जाओ, आपको बिना घूस दे के कोई काम यहाँ पे आप करा नहीं सकते हो। तो ये जो परिस्थिति है, इस परिस्थिति में कौन आएगा पूंजी अपना लगाने के लिए? क्योंकि आज आपने पूंजी लगा दी, कल को वहाँ पे कोई कैसा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन खड़ा कर कर देगा अगर आपने पैसा देने के लिए मना कर दिया तो ये किसी को नहीं मालूम। और स्पेशली जो टाटा को यहाँ पे इन्होंने सिंगूर से भगाया, वो तो बिल्कुल पंद्रह दिन बाद गाड़ी रोल आउट होनी थी।
जी जी। हाँ हाँ।
उस परिस्थिति में इन्होंने सब कुछ बंद करके जो टाटा को यहाँ से भगाया और उनको जो साढ़े तीन चार हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ, वो देखने के बाद कौन आएगा? ये गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली नहीं है। ये गवर्नमेंट लोगों को भिखारी बना के रखना चाहते हैं, उनको स्वनिर्भर नहीं करना चाहती है। लोगों को डोल देगी, पर अपना रोजगार करके मतलब अपने पैर पे खड़ा होने के लिए जो चाहिए वो ये गवर्नमेंट नहीं देगी। ऐसे ही इनको पॉलिसी है। इसलिए पिछले दस साल में हमने बहुत समय गवाया है, मतलब बहुत और कई दशक हम पीछे चल गए हैं। इसको अभी कहीं ना कहीं बंद करने की समय आ गया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए।